स्वागत है हमारे यूटूब चैनल फगुनियाद 07 अफिसल में तो आज थोड़ा खुसी की बात है कि जब से हम लोग यूटूब स्टार्ट की हैं तो अभी हाल फिलाल कुछ दिनों से हमारे पास बहुत सरे ऐसे ओफर आ रहे हैं स्वांग बनाईए एलबम बनाईए तो हम हम लोग अभी डिशाइड नहीं कर पा रहे हैं कि हम लोग एलबम का उफर इतना मिल रहा है करें कि नहीं करें इसलिए क्योंकि थोड़ा सा प्रॉबलम होता है भी ठंड का समय है और छोटा सा दक्ष है तो इसको लिए करके हम लोग को इधर उधर जाने में तो बनेगा है और यह भी अच्छी तरह से फिट नहीं है तो इसलिए यह भी बोल रही है कि थोड़ा सा रूख जाते हैं उसके बाद क्योंकि मनें दस दिनों से बहुत सरव फर आ रहा है अभी हाल फिलाल दो दिन पहले भी आया था कि हम आपको हम अपने एल्बम में लेना चाहते हैं तो हमने अभी तक उनको हां नहीं बोला है कि क्या करें नहीं करें तो देखते हैं अभी क्या होता है और तो यह सब जो हो रहा है अफिलोग के बदौलग से हो रहा है आप लोग ने इतना प्यार दिया YouTube पे तो सब लोग देख रहे हैं कि हां इनका जो फैन फ्लॉवर काफी ज् कि पहुचे जरूर बताइए कि अमनों को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए उसको छोड़के तो हम कहीं बाहर जा नहीं सकते हैं और जाना अलबम बनाने का मतलब है कि दिन भर का काम रहा और और वह भी वह चोटा है इसलिए अब भी सोची रहे तो आप लोग भी जरूर सला अब कोमेंड में जरूर बताईएगा आपको करना चाहिए या थोड़ा सा रूख जाना चाहिए क्योंकि आप लोग भी तो फैमिली से ब्लॉंग करते होंगे आप लोग के घर में छोटा सा बच्चा होगा कितना तकलिफ होता है उनको रखने उखने में अभी देखिए वह कैसे वहां पर खेल रहा है अभी चुप-चाप के रहा देखिए कंबल से उसको ढख दिया थे लेकिन वह क्या किया है पूरा पैर से मार मार के कंबल को खटा दिया और इधर एक जीवा आप भी क्या की थी ये टिशन के लिए तैयार हुई ती और टीशन जहां भी रही थी तो क्या हुए निया कि आज हमर को मन नहीं आ जाने के लिए गांगे अब हम्लोकी अलबम बनाने के लिए इधर suspicion अज बंढसे usod क्या लोगि इंसले हैं कि अगर आगर हम लोगे एंट बनाने के लिए इधर जाते यह थी अ हैं तो फिर जीवा कोatics रहेगार दौcing इसको कौन रखेगा तो इसी लिए इसका मम्मी अभी फिर से इसको ढखने के लिए तयार होगे इसका चोटा से कंबल जोखा उसमें यह सुसू कर दिया इसको धो करके बाहर हम पसार दिया है ताकि वह सुख जाए जल्दी तो प्रें हमारे एक छोटा सा रूम है जहां पर हम ब्लोग बनाते हैं चार फैमिली हम लोग है चार फैमिली मंबर जीवा दक्ष फगुनिया और हम है तो इससे क्या होता है कि इतने यही रूम में लोग को रहना बता है एक छोटा सा कीचन है आगे तो उसमें हम लोग क्या गरते हैं खाना उना बना लेते हैं या कभी-कभी कॉमें आप लोग को करना है या नहीं करना है यह सिर्फ आप ही ऽोटीन करेंगे हैं एक करेंगे करेंगे किया कि आप लोगों ने करेंगे तो source कि सो मच फ्रेंड हमारे राइ को सुनने के लिए और आप लोग राय हमको दीजिए कॉमेंट में तो मिलते हैं अगले ब्लोग में अगले वीडियो में तब तक के लिए